जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है व्यवस्था विवरण की पुस्तक, उसका छठा अध्याय और उसका पहला वचन। ये वे आज्ञाएँ और ये विधियाँ तथा नियम हैं जिन्हें तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हें सिखाने के लिए मुझे आज्ञा दी है कि तुम इनके अनुसार उस देश में आचरण करो जिसे अधिकार में करने के लिए जा रहे हो। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे ज्ञान में अद्भुत शिफा है। दोस्तों, यहाँ पर क्या बता रहे हैं मूसा, यहाँ पर क्या बता रहा है? ये वचन हमें बता रहा है कि हमें इस संसार में किस तरीके से आचरण करना है। जब मिस्र से इजरायलियों को परमेश्वर बंधुआई से लेकर आया था तो वो चाहता था कि उस रेगिस्तान में, उस जंगल में उन उन इजरायलियों को, अपनी प्रजा को, अपनी सेना को अपने मुताबिक बनाए। वो चाहता था उनमें दीनता आए, वो चाहता था कि उनमें समर्पण आए, वो चाहता था कि वो संसार को छोड़े और परमेश्वर को, परमेश्वर की उपस्थिति को जाने। जितना उन्होंने संसार अपने दिलों में रखा हुआ था, वो चाहता था परमेश्वर के उस रेगिस्तान, उस जंगल में विश्वास को बढ़ाते हुए परमेश्वर की ओर बढ़ें, परमेश्वर की चाह रखें, परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करें, परमेश्वर के अनुसार चलें, उन आज्ञाओं को समझें, उन आज्ञाओं को जानें और उसके अनुसार अपने जीवन को बिताएँ पूरी तरीके से। इसलिए जैसे कि हमें परमेश्वर ने चुना है, यीशु मसीह के द्वारा हम पूरी तरीके से शुद्ध हो चु-, हो चुके हैं, पवित्र हो चुके हैं। लेकिन इस धरती पर परमेश्वर ने उद्धार के बाद भी हमें क्यों रखा हुआ है? ताकि हम इस धरती पर वो आचरण करें जो हमें स्वर्ग में करना है। हम इस धरती पर ऐसे जिएं जैसे हमें स्वर्ग में जीना है। वही विश्वास, वही उन्माद, वही शांति, वो प्रेम, वो संयम बरतें जो परमेश्वर ने हमें दिया है अधिकार के रूप में। लेकिन दोस्तों, हम संसार को नहीं निकाल पाते अपने अंदर से। सबसे बड़ा हमारा कारण दुख का यही है कि संसार हमारे अंदर है और हम उस आनंद को भोग नहीं पाते हैं जो परमेश्वर हमें दे चुका है यीशु मसीह के द्वारा। सारे आनंद हमारे हैं, सारे सुख हमारे हैं, सारी आशीषें हमारी हैं। हम इफिसियों 1:3 के हिसाब से आत्मिक आशीषों से भर दिए गए हैं। हमें सारी आत्मिक आशीषें दे दी गई हैं। हमें उन आत्मिक आशीषों के साथ, उन अधिकार के साथ परमेश्वर के नाम से, परमेश्वर के राजदूत के अनुसार, परमेश्वर के पुत्र के अनुसार हमें इस धरती पर आनंद के साथ रहना है। और जो भी घटता है हमारे जीवन में मेरे भाई मेरी बहन, वो परमेश्वर की ओर से है। हालेलुया। इसलिए Bible कहती है रोमियो 8:28, और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए वो सब बातों के द्वारा भलाई को उत्पन्न करता है, अर्थात उन्हीं के लिए जो उसके अभिप्राय के अनुसार बुलाए गए हैं।
परमेश्वर ने आपको बुलाया है, परमेश्वर ने आपको चुना है, आप विश्वास करिए हर बात में आपके लिए भलाई ही उत्पन्न होगी। हालेलुया। तो वो आनंद हम, हम अपने आप से जाने ना दें, वो सुख हम अपने आप से जाने ना दें, वो शांति हम अपने आप से जाने ना दें, क्योंकि वो हमारा अधिकार है, क्योंकि वही तो हमारी, हम वही तो हमारा खजाना है, वही तो हमारी पूंजी है। और उस पूंजी को हम इस धरती पर रहते हुए उसका उपयोग करें अपने सुख के लिए। अनंत काल का सुख, दुख नहीं। हमें जीवन में सुख और आशीषें ही मिली हैं और इन आशीषों और दुखों के साथ ही हमें आचरण करना है। परमेश्वर ने अद्भुत तरीके से इजरायलियों को संभाला, मन्ना खिलाया चालीस साल तक, लेकिन फिर भी उनके मन नहीं बदले, फिर भी उनका आचरण नहीं बदला। परमेश्वर चाहता था उनका आचरण बदले। परमेश्वर उनके बीच में रहा, परमेश्वर उन-, उनको दिखा, परमेश्वर ने उनको बातें बताई, परमेश्वर उनके साथ उनसे बातें करा, लेकिन फिर भी वो अपने मन को नहीं बदल पाए। परमेश्वर देखो दोस्तों, हमें अपने पूरे मन से परिवर्तित होकर आशीष पाते हुए परमेश्वर की राह को इस धरती पर लेते हुए परमेश्वर के वाचा के साथ हमें जीवन निभाना है और आनंद का अनुभव करना है। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं। परमेश्वर, ये वचन हमें सिखाता है कि धरती पर हम परमेश्वर के बच्चे हैं, परमेश्वर के अनुयायी हैं, हम उसके पुत्र हैं और धरती पर हमें उस आचरण के साथ रहना है जो हमें स्वर्ग में दिया गया है। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल किए। आमीन, आमीन, आमीन।